आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा कि सर अगर नोटिस के अंदर पेनल्टी नहीं लगी है तो क्या ऑर्डर के अंदर पेनल्टी लग सकती है? चलिए तो आज इस बात पर डिस्कस कर लेते हैं। भैया अगर ये देखो, ये हमारे को एक नोटिस आया था 24 सितंबर 2023 को। इस नोटिस के अंदर अगर आप देखोगे तो डिपार्टमेंट ने डिमांड मांगी है, इंटरेस्ट मांगा है, लेकिन पेनल्टी नहीं लगाई। सर ये कौन से सेक्शन में नोटिस दिया? भैया इस सेक्शन में नोटिस दिया सेक्शन 73 में, लेकिन इसमें पेनल्टी डिपार्टमेंट ने नहीं लगाई। तो सर क्या डिपार्टमेंट पेनल्टी लगा सकता था? आंसर is yes, कि भाई सेक्शन 73 में 10% की पेनल्टी वो लगा सकता था, लेकिन डिपार्टमेंट ने नोटिस के अंदर ये पेनल्टी नहीं लगाई। अब इसी नोटिस के अगेंस्ट कुछ दिन बाद डिपार्टमेंट ने ऑर्डर इशू कर दिया, और जब डिपार्टमेंट ने ऑर्डर इशू कर दिया तो ऑर्डर के अंदर जो वो 10% की पेनल्टी थी वो लगा दी 10 लाख रुपए। अब मुद्दा ये है कि सर ये जो 10 लाख रुपए की पेनल्टी लगी है ऑर्डर के अंदर और नोटिस के अंदर पेनल्टी नहीं है, क्या ये वैलिड है या इनवैलिड है? आप मुझे ये बात कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। सर सेक्शन में लिखा हुआ है पेनल्टी लग सकती है तो ऑर्डर में हमने पेनल्टी लगा दी तो वैलिड ही है। नहीं भैया, इस बात को समझो, जब आप GST लॉ का सेक्शन 75 का सब सेक्शन 7 पढ़ते हैं तो सब सेक्शन 7 में ये बात क्लियर लिखी हुई है कि भाई तुम्हें असेसी से जो मांगना है, टैक्स मांगना है, इंटरेस्ट मांगना है, पेनल्टी मांगनी है, नोटिस में मांगो। जब आप ऑर्डर दे रहे हो, ऑर्डर देते समय जो अमाउंट आपने नोटिस में मांगा ही नहीं तो आप ऑर्डर में उसकी डिमांड नहीं कर सकते। चलिए सबसेक्शन 7 की लैंग्वेज पढ़ लेते हैं। लिखा हुआ है the amount of tax, interest, penalty demanded in the order shall not be in excess of, shall not be in excess of the amount specified in the notice. कि भाई साहब नोटिस के अंदर जो आपने, ठीक है ना, नोटिस के अंदर आपने जो अमाउंट डिमांड करा है, ऑर्डर के अंदर आप उससे एक रुपया फालतू भी नहीं मांग सकते। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है, आपको अपना नोटिस और ऑर्डर चेक कर लेना है। और अगर आपके ऑर्डर के अंदर पेनल्टी मांगी गई है और आपसे नोटिस में पेनल्टी डिमांड नहीं की गई है तो आप क्या कर सकते हो? अब सर अब क्या रेमेडी है? भैया आप क्या करो, आप Rectification फाइल करो, Rectification फाइल करो सेक्शन 161 में, और इसमें यह लिखो कि जो ये आपका ऑर्डर है सर ये गलत है, आप मैडम ये आपका ऑर्डर गलत है, इसे रेक्टिफाई कर दीजिए। क्योंकि क्यों गलत है? सेक्शन 75(7 के हिसाब से गलत है।
ठीक है ना। तो अगर आप ये Rectification की रिक्वेस्ट डालते हो तो मेरा मानना ये है कि 100% आपकी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट किया जाएगा और जो भी ऑफिसर होगा वो अपने ऑर्डर को रेक्टिफाई करेगा और ये पेनल्टी का अमाउंट हटा देगा। आपकी क्या राय है मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। सर ये सेक्शन सारे कहाँ पढ़ने को मिलेंगे? तो मैं आपको बता दूं, Arjun Batch इस टाइम जोरों पर चल रहा है। जो हमारे Arjun Batch के स्टूडेंट हैं उन्हें पता है कि भाई वो अर्जुन बनने की तैयारी में है। तो अगर आपने अभी तक Arjun Batch नहीं लिया है तो फटाफट से हमारे ऐप को डाउनलोड कर लो और ऐप को डाउनलोड करके Free Course देख लो, और अगर Free Course अच्छा लगता है तो फटाफट से अर्जुन कोर्स में एनरोल करा लो। सर अर्जुन कोर्स को तो चले हुए ना 2 महीने हो गए, मेरी तो ना 8 क्लासें निकल गई, क्या करूं? टेंशन मत लो, अर्जुन कोर्स अभी लगभग 10 महीने चलना है, तो अभी तो 2 ही महीने निकले, तो जो क्लासें आपकी निकल गई वो आपको ऐप पर recording मिल जाएंगी, ठीक है ना। तो आपको उसकी टेंशन नहीं करनी है कि मेरी क्लासें निकल गई, जो भी आपकी क्लास मिस होएगी वो क्लास आपको recording मिल जाएगी और हर संडे टू संडे मेरे साथ बैठकर GST के अर्जुन आपको बनना है, ठीक है ना। आपको अपनी नॉलेज को एनहेंस करना है, एक सिस्टमेटिक वे में पढ़ाई करनी है, जिससे कि ये जितने भी नोटिस आ रहे हैं, जितने भी ऑर्डर आ रहे हैं, आप, ठीक है ना, उनका रिप्लाई दे सके। सर मुझे तो इनकम टैक्स भी सीखना है, तो इनकम टैक्स का एकलव्य बैच अभी चल रहा है, सैटरडे टू संडे चलता है, फटाफट से एकलव्य बैच को ज्वाइन कर लो। इसमें income tax, Balance Sheet, TDS ये सारा का सारा आपको सिखा देंगे। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। और हाँ, इस बार ध्यान रख लेना, इस बार इस संडे को जोहो अकाउंटिंग पर सेशन कर रहे हैं। अब तुम जैसे ही जोहो अकाउंटिंग करोगे टैली बिजी को भूल जाओगे, तो इस वेबिनार को ज्वाइन कर लेना जिससे आपको जोहो की अकाउंटिंग आ जाए। और अगर आपका कोई क्लाइंट कहे कि भाई टैली बिजी पे काम नहीं करना है, अब तो जोहो पे करना है, तो आप कह दो यस हम कर देंगे। चलिए इस वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए जिससे कि उन्हें भी पता लग जाए कि भाई एज पर सेक्शन 75 सबसेक्शन 7, ठीक है ना, जो भी अमाउंट आप ऑर्डर में मांगोगे वो नोटिस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। Thank you जी।